हेलो हेलो नमस्कार और स्वागत है आप सबका इंडी मसाला पॉडकास्ट के एक नए एपिसोड में और मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त Amit Shekhar इंडी मसाला। दोस्तों welcome to Indie Masala podcast once again where we talk about health fitness and awakening और आज की जो टॉपिक है, आज हम बात करने वाले हैं हमारे गट के बारे में, हमारी पेट और हमारे पेट में रहने वाले जो माइक्रोबायोम है उसके बारे में। और डिसबायोसिस क्या होती है इसको समझने की कोशिश करेंगे और शायद अगर हम पूरा कर पाए आज के पंद्रह मिनट में तो हम आ, कुछ सॉल्यूशंस की तरफ भी जाएँगे। बट बिफोर आई स्टार्ट, क्या आप इनमें से किसी एक कंडीशन से सफ़र करते हैं जैसे कि अपसेट स्टमक? क्या आप हमेशा थकान महसूस करते हैं? Are you having trouble sleeping? Are you are you intolerant to some foods जो आपको बिल्कुल पचता नहीं है? Do you crave sugar a lot? मीठा खाना ही है रात को उठ करके। क्या आप में अनइंटेंशनल वेट गेन या वेट लॉस हो रहा है? क्या आपको स्किन इरिटेशन रहती है? क्या आप कभी-कभी हेडेक के शिकार होते हैं? आपको क्या कोई ऑटो इम्यून कंडीशन है? आप में मूड स्विंग तो बहुत ज़्यादा होते हैं। अगर ये सब चीज़ें आपके शरीर में हो रही हैं और आप महसूस कर पा रहे हैं तो शायद इसके पीछे गट इश्यूज़ हो सकते हैं। गट इश्यूज़ क्या हैं उसके बारे में हम बात करेंगे, बट इसके पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि माइक्रोबायोम होती क्या है। बहुत सुनते होंगे कि हमारे पेट में बहुत सारे अलग-अलग तरह के बैक्टीरियाज और वायरसेस और फंजाई रहते हैं। थोड़ी सी उसके ऊपर में जानकारी लेते हैं। तो ये केवल हमारे पेट में नहीं रहते हैं, ये हमारे ऊपर भी रहते हैं और हमारे शरीर के अंदर भी रहते हैं। तो ऊपर जैसे हर एक इंसान, जैसे मैं हूँ, आप हैं, हर एक का इंडिविजुअल माइक्रोबायोम होता है। यहाँ तक कि आइडेंटिकल ट्विंस जो कि बिल्कुल जुड़वा होते हैं, साथ में पैदा हुए, उनमें 99.5% उनकी जीन्स कॉमन होती हैं, फिर भी केवल 20% गट माइक्रोबायोम सेम होता है। आई रिपीट अगेन, 99.5% उनकी जीन्स सेम होंगी, बट एक ही घर में रहकर एक ही खाना खाकर उनकी गट माइक्रोबायोम केवल 20% सेम होती है। तो आप इसको एक सेकंड सेल्फ के जैसे बोल सकते हैं कि हर इंसान के पीछे, हर इंसान के बनने में बहुत सारी चीज़ों का योगदान होता है। तो जैसे ये अमित जो है, ये एक सौ ट्रिलियन, हंड्रेड ट्रिलियन सेल्स का समूह है, जिसमें कि मेजॉरिटी माइक्रोब्स होते हैं। और आप जो भी हैं, आप जो सुन रहे हैं, आप, आप भी एक, एक सौ, हंड्रेड ट्रिलियन सेल्स का एक समूह है जिसमें कि टेन इज टू वन का रेशियो है। Human cell one, microbes ten. Think about it, right? So अगर एक नॉर्मल एवरेज इंसान की बॉडी को देखा जाए, वेट को देखा जाए, तो उसमें से डेढ़ से दो किलो और ज़्यादा बॉडी वेट है तो और भी ज़्यादा काली बैक्टीरिया और माइक्रोब्स का वजन होता है। थिंक अबाउट दैट. सो अब इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं, तो बैक्टीरिया हैं, फंजाई हैं, वायरसेस हैं, प्रोटोजोआज हैं एंड बहुत सारे दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होती हैं।
ये याद रखिए कि ये हमारे से पहले पृथ्वी पे थे और ये शायद हमारे बाद भी रहेंगे, हमारे मतलब मानवता के पहले भी थे और बाद में। तो ये जो बीच में जर्म थ्योरी आई ना कि सारे जर्म्स मिटा दो, जर्म्स स्वास्थ्य के लिए अच्छे नहीं हैं, इसको बहुत अच्छी तरह से चैलेंज किया जा रहा है। और हम आगे जैसे जैसे जानकारी हमारी बढ़ती है, हमें पता चलता है कि ये दुनिया में किसी चीज़ की तरह है कि गुड बैड दोनों हैं, बैक्टीरिया वायरसेस फंजाई में। तो वापस बोलना चाहूँगा, जो ह्यूमन बॉडी है ये एक कम्युनिटी है, कम्युनिटी ऑफ हम एक सुपर ऑर्गेनिज्म है जिसमें इंसानी हिस्सा वन टेंथ है और जो 90 परसेंट जो हमारे सेल्स हैं जो बने हैं वो माइक्रोब से बने हुए हैं। तो माइक्रोबायोम क्या क्या काम करती है हमारे शरीर में? डाइजेशन का काम करती है, हमारी स्किन को हेल्दी रखती है, हमारे इम्यून सिस्टम को ट्रेन करती है टाइम टू टाइम, कई सारे विटामिन्स के सिंथेसिस में मदद करती है। अभी तो ये भी पता चला है बहुत सारी जो हार्मोन्स हैं वो भी हमारे गट के अंदर ही बना करते हैं। तो जैसे मैंने पहले बताया टू के जी पर पर्सन तक इनकी वेट हो सकती है और उस हिसाब से ये हमारे सेकंड लार्जेस्ट ऑर्गन हो जाएंगे स्किन के बाद में, इस बात को अगर ख्याल किया जाए तो। ये अगर ठीक ठाक अवस्था में चल रहे हैं तो आपकी जो मेटाबॉलिज्म है उसको मॉडरेट करने में मदद करते हैं, सपोर्ट करते हैं इम्यून सिस्टम को, स्किन और ओरल हेल्थ को भी माइक्रोबायोम अफेक्ट करती है। तो ये माइक्रोबायोम जब मैं बोल रहा हूँ तो हमारे शरीर में मेजॉरिटी ऑफ जो ऑर्गेनिजम्स हैं, बैक्टीरिया, वायरसेस, वो कहाँ रहते हैं? तो स्टार्टिंग विद स्टमक है, नोज में रहते हैं, माउथ में रहते हैं, लंग्स में रहते हैं, स्किन पे रहते हैं, कोलोन में रहते हैं, जो आंत है हमारी वहाँ रहते हैं, और सेक्सुअल ऑर्गन्स में रहते हैं। खासकर जो वजाइना होता है, that's a very very flourishing environment for organism, खासकर लैक्टोबैसिलाई रहती है वहाँ पे, जो कि पीएच मेंटेन करती है। तो और हर इंसान के हर जो ऑर्गन्स है जहाँ पे, जैसे नोज है, माउथ है, उसकी जो कम्युनिटी है <clears throat> that is absolutely unique. जैसे माउथ में ज़्यादातर स्ट्रेप्टोकोकस देखी जाती है, वहीं स्किन पे प्रोपायोनोबैक्टीरियम देखी जाती है, बट ये प्रोपायोनोबैक्टीरियम हमारे पेट के अंदर नहीं देखी जाती। माइक्रोबायोम्स के बारे में कहा जाता है कि ये हमारी जन्म से पहले ही डेवलप होना शुरू हो जाते हैं। बहुत सारे फैक्टर्स हैं उसके पीछे, तो माँ के पेट के अंदर ही वो डेवलप होने लगता है और एक जब भी वजाइनल रूट से बच्चा बर्थ लेता है तो वो माँ के वजाइना से निकलता है और बहुत सारे माइक्रोबायोम्स उसको रिच डाइवर्सिटी मिलती है। तो एक बात और <coughs> सॉरी याद कीजिएगा कि जो सी सेक्शन से बच्चे होते हैं उनको माँ का माइक्रोबायोम उतनी स्ट्रांगली नहीं मिल पाता, उनको माइक्रोबायोम मिलती है नर्सेज की हाथ से और हॉस्पिटल के इन्वायरमेंट से। तो जो सी सेक्शन वाले बच्चे हैं उनमें कई अलग तरह की एलर्जीज और लैक ऑफ इम्यूनिटी देखी जाती है। ये जो है ये कॉन्स्टेंटली इवॉल्व होता रहता है और जैसे ही बच्चा पैदा होता है और जब जब माँ का दूध पीते तो human breast milk is considered a super tonic for these organisms. वो इस माहौल में थ्राइव करते हैं, बहुत बहुत अच्छे से थ्राइव करते हैं।
ये कॉन्स्टेंटली इवॉल्व भी होते रहते हैं। सो दो से तीन साल डेवलप होने को लगते हैं आ, किसी एक इंसान की माइक्रोबायोम को और उसके बाद स्टेबलाइज हो जाती है। बट जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती जाती है इसमें डिक्रीज होता है माइक्रोबायोलॉजी माइक्रोबायोम में और ख़ासकर ओल्ड एज में तो और भी ज़्यादा होता है। Even the skin microbiome changes as the so जो यंग इंसान के ऊपर में जो बैक्टीरियाज पाए जाते हैं और जो ओल्ड एज में पाए जाते हैं उसमें डिफरेंस होती है। Microbiome uh, is influenced by diet and other external factors also. But uh, एक बात ये भी ख्याल रखने की है कि एक ही खाना खाने पे भी दो लोगों में दो लोगों के माइक्रोबायोम पे अलग अलग असर हो सकता है depending on their earlier microbiome. All diseases begin in gut, ये बोलना था हिपोक्रेटस साहब का, जो कि मॉडर्न मेडिसिन के प्रणेता माने जाते हैं। रिसेंट स्टडी ने बताया है कि माइक्रोबायोम का जो रोल है वो ब्रेन के डिफरेंट प्रोसेसेस में हो सकता है, जो कि हमारी मेंटल हेल्थ को, कैंसर को, कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ को और बाकी डिजीज़ के ऊपर भी असर डालती है। स्ट्रेस और अदर एक्सटर्नल स्टिमुलाई जो हैं वो एडवर्सली हमारे माइक्रोबायोम के कंपोजिशन को इम्पैक्ट कर सकते हैं। और आपको ये जानकर बहुत बहुत आश्चर्य होगा कि हमारी जो इम्यून सिस्टम है उसके 70 परसेंट जो सेल्स हैं वो ज़्यादातर हमारे पेट के अंदर माइक्रोबायोम इम्यून सिस्टम के सेल्स रहते हैं। और माइक्रोबियल डाइवर्सिटी बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे गुड और बैड चीज़ें दुनिया में होती हैं, वैसे ही हमें हमारे शरीर में good bacterial colonies, good microbial colonies की ज़रूरत है, जिससे कि जो बैड कॉलोनीज़ हैं वो आकर बैड बैक्टीरिया वायरसेस अपना जगह ना बना सके। तो हमारी जो कॉलोनी हमारी पेट में होती है हमारे रक्षक होते हैं। डिसबायोसिस जिन लोगों में देखी जाती है और ख़ासकर अगर बचपन में उनको काफ़ी एंटीबायोटिक का पड़ा है और डिसबायोसिस होती है तो अस्थमा देखी जाती है, ओबेसिटी, डायबिटीज़, एटॉपिक डर्मेटाइटिस तक देखी जाती है। कुछ प्रोडक्ट्स और सप्लीमेंट्स के बारे में बात करना चाहूँगा just in terms of classification. तो एक आप सुनेंगे ये माइक्रोबायोम फ्रेंडली प्रोडक्ट है, that means this is not going to cause any harm to your microbiome. आपने प्रीबायोटिक सुना होगा, तो ये ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जो कि बैक्टीरिया को फील गुड कराते हैं और वो जो हमारी माइक्रोबायोम को पूरा एक ग्रो करने का इन्वायरमेंट देती है। तो बैक्टीरिया को फीड करता है, bacteria feel good and they help in generating a stronger microbiome. Probiotics, these are live organism, जैसे याकुल्ट होता है, जैसे दही में हम लेते हैं, तो हम लाइव ऑर्गेनिजम्स ले रहे हैं जो कि जाके हमारे पेट की बायोडाइवर्सिटी को बढ़ाते हैं। Postbiotics, substances which are produced by micro organisms which mimic good positive effects. तो ये प्री प्री बायोटिक, प्रोबायोटिक और पोस्टबायोटिक्स हो गए। अभी ये जो बैलेंस जो बिगड़ता है आपके जो माइक्रोबायोम का, उसको डिसबियोसिस बोलते हैं। और डिसबियोसिस is biosis का खराब हो जाना।
ये कैसे हो सकता है? इसके पीछे कुछ कारण है, जैसे ये डाइटरी चेंज की वजह से हो सकता है। सडनली आप बहुत हाई प्रोटीन डाइट खाने लग जाएं, बहुत ज़्यादा चीनी खाने लग जाएं, बहुत ज़्यादा एडिटिव्स प्रोसेस्ड फूड खाने लग जाएं, तो आपकी जो पेट की माइक्रोबायोम है वो इफेक्ट होगी। Accidental chemical consumption can also lead to dysbiosis. Say for example pesticides वाले फ्रूट्स और वेजिटेबल्स सडनली खा लेने से आपको पेट खराब हो सकता है। Too much alcohol is responsible for this. Antibiotics big culprit. Antibiotics के बाद अक्सर लोगों का पेट खराब होता है, डिसबियोसिस होती है और वापस जो नेचुरल फ्लोरा फौना डेवलप होने में काफ़ी काफ़ी टाइम लग जाता है। Poor oral hygiene, that means excess of bacteria in your mouth, can also lead to dysbiosis. High levels of stress and anxiety, it's always a factor for dysbiosis. Unprotected sex, because again the sexual organs are a very very concentrated area for microbial activities. Dysbiosis के सिम्टम्स क्या हो सकते हैं कुछ लोगों में, जैसे बैड ब्रेथ, हेलिटोसिस बोलते हैं उसको, अपसेट स्टमक होना, नोजिया होना, constipation, diarrhoea, difficulty in urination, vaginal और रेक्टल इच होना, ब्लोटिंग होना, चेस्ट पेन होना, रैश और रेडनेस होना, fatigue, trouble concentrating on anything, lot of anxiety और डिप्रेशन होना, ये सब डिस्बियोसिस के साइंस एंड सिग्नल्स हो सकते हैं, राइट? तो अभी तक मैंने आपको काफ़ी जानकारी वाली चीज़ें बताई हैं, आपको ये सोचने पर मजबूर करेगा। मैं चाहता हूँ कि मैं डिसबियोसिस को रोकने के लिए क्या चीज़ें कर सकते हैं उसके बारे में बात करें, but gut friendly food, gut friendly lifestyle और गट फ्रेंडली एक्टिविटीज़ की बात हम कल के एपिसोड में करेंगे। आज के एपिसोड को छोटा ही रखते हैं because I want you to listen to it again and again and again. Thank you so much. This is Indie Masala signing off from today's small episode about gut health, what is dysbiosis और किस तरह से माइक्रोबायोम की डाइवर्सिटी हमारे हेल्थ के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। कल मिलते हैं कुछ सॉल्यूशंस के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए और सुनते रहिए Indie Masala podcast. Bye bye, take care.